तो आज हम लोग बनाएंगे After Effects में ये, और इसको बताने का सिर्फ एक ही रीज़न है कि ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है एनिमेशंस को समझने के लिए। After Effects में आप कैसे एनिमेशन बनाते हो। अगर आप कुछ भी रियल लाइफ की कोई चीज़ है, कोई भी मूवमेंट है, कोई भी कोई भी चीज़ मूव कर रही है, उसको अगर आप जब After Effects में एनिमेट करते हो, उसको रियल लाइफ में कैसे होता है उसको ध्यान में रखते हुए आप जब एनिमेट करते हो चीज़ों को, तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना रखना ज़रूरी होता है। और इस एनिमेशन में आप ग्राफ एडिटर के बारे में कुछ चीज़ें और जानेंगे, थोड़ी आपकी प्रैक्टिस होगी और कुछ शॉर्टकट्स जानेंगे। और ग्राफ एडिटर के अंदर क्या क्या फीचर्स हैं जिनको आप यूज़ करके इस, इस एनिमेशन को अच्छे से क्रिएट कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं फटाफट, बहुत होगी बकवास। <laughs> तो देखिए ये एक बॉल लिया हुआ है, ये मैंने एक बेस लिया हुआ है। देखिए रियल लाइफ में अगर कोई बॉल जंप करेगी तो वो, अगर आप मैं इसको ऊपर से नीचे छोड़ता हूँ तो वो थोड़ी देर के बाद ऐसे जंप कर, छोटे छोटे जंप ले लेके आके यहाँ पर रुक जाएगी। और अगर वो ऐसे मूव कर रही है तो भी उसकी एनर्जी थोड़ी थोड़ी लूज़ होगी और आगे जाके वो स्लोली करके रुक जाएगी। चलिए ठीक है, कंपोजिशन सेटिंग देख लेते हैं। मैंने 24 फ्रेम का एक कंपोजिशन लिया हुआ है, ठीक है। ठीक है, अब मैंने लिया दोनों डायमेंशन को पहले सेपरेट कर लिया पोजीशन की, क्योंकि मुझे पहले इसके वाई में मूवमेंट करना है। तो मैंने सबसे पहले वाई पे की फ्रेम लगाया पहले स्टार्टिंग में, और एक सेकंड के बाद कुछ यहाँ पर एक की फ्रेम और लगाया और आधे पे आकर मैंने एक की फ्रेम और लगाया और यहाँ पर इसको मूव करके मुझे यहाँ पर लाना है। पर इससे पहले आप देखिए इसका एंकर पॉइंट एकदम सेंटर में है। मैं ये नहीं चाहता इसका एंकर पॉइंट सेंटर में हो। आ, तो मैं क्या करूँगा, मैं ये एंकर पॉइंट पेन बिहाइंड जो टूल होता है, इसको एंकर पॉइंट टूल बोलते हैं, इसको सेलेक्ट करूँगा। इसका शॉर्टकट है वाई, और जूम करूँगा और इस एंकर पॉइंट को लेकर आऊँगा नीचे। देखिए स्नैप हो रहा है। ये क्यों स्नैप हो रहा है? क्योंकि मैंने यहाँ से स्नैपिंग ऑन कर रखी है। अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ तो देखिए अब स्नैप नहीं होगा ये, ठीक है। अब इसको स्नैप करने के लिए विदाउट इसको ऑन किए हुए अगर आपको स्नैप करना है तो आप कंट्रोल दबा के इसको स्नैप करो। कंट्रोल दबाया, ये देखिए स्नैप होने लगा ये, ठीक है। पर फिलहाल ठीक है, मैंने इसको यहाँ पे यहाँ पे रख लिया, ठीक है। और अभी मैंने इसको किया फिट। फिट करने के लिए, कंपोजिशन को फिट करने के लिए ऑल्ट और जो फॉरवर्ड स्लैश होता है शिफ्ट के के बाजू में, राइट शिफ्ट के बाजू में फॉरवर्ड स्लैश होता है, उसको दबाएंगे तो ये फिट हो जाता है कंपोजिशन पे, ठीक है। मैंने फिर वी दबाया तो मेरा सिलेक्शन टूल आ गया और मैं इसको इस बार लेकर आया, इस की फ्रेम पे मैं लेकर आया इसको वाई पोजीशन में नीचे, कुछ यहाँ पे एक बार जूम करके देखता हूँ।
यहाँ पर, ठीक है, ऑल्ट फॉरवर्ड स्लैश ओके। तो मेरा ये कुछ इस तरीके से बना। ओके, मैं गया वैल्यू ग्राफ में, सॉरी स्पीड ग्राफ में, ग्राफ एडिटर में <laughs> और देखिए यहाँ पे इसने वैल्यू ग्राफ मैंने ऑटो सेलेक्ट भी करूँगा तो मुझे यही देगा, क्योंकि मैं इंडिविजुअल काम कर रहा हूँ इसलिए, ठीक है। आ, मैं गया वैल्यू ग्राफ में और मैंने इन सबको तीनों की फ्रेम को सिलेक्ट कर दिया एफ नाइन से इजी ईज। अब देखिए इसको समझने के लिए सबसे आसान अच्छा तरीका क्या है। देखिए बॉल कोई भी ऊपर से नीचे आएगी और फिर ऊपर जाएगी, तो जब ये नीचे आती है तो इस पोजीशन में, इस पोजीशन में इसकी स्पीड थोड़ी ज़्यादा होती है ग्रेविटेशनल पुल की वजह से। तो हमको मुझे इसकी स्पीड यहाँ पर मुझे ज़्यादा करनी है इस पोजीशन पे, तो मैं चाहता हूँ कि ये ग्राफ ना इस पोजीशन पे बहुत जल्दी पहुँचे। तो मैं क्या करता हूँ, इस हैंडल को पकड़ता हूँ इधर कर देता हूँ और इस हैंडल को पकड़ता हूँ इस इधर कर देता हूँ। यहाँ पर कम समय दे, कम समय देगी तो इसका मतलब स्पीड ज़्यादा हो जाएगी और ऊपर थोड़ा सा स्टे करे, क्योंकि ग्रेविटेशनल पुल की वजह से जब वो ऊपर जाएगा तो यहाँ पर रुकेगा फिर नीचे आएगा। तो मैंने क्या किया, इसको भी किया, ये रह गया था, इसको मैंने किया इधर और इसको किया मैंने इधर, ओके। और यहाँ पर आकर मैंने दबाया एन, ये मेरा वर्क एरिया है, ये मेरा वर्क एरिया का एन दबाने से यहाँ पर वर्क मेरा सेट हो गया, ठीक है। अब मैं इस कंपोजिशन को प्ले करता हूँ, प्ले कर रहा हूँ तो मेरा देखिए यहाँ पर प्रीव्यू में जो प्लेइंग रेंज है वो वर्क एरिया है, तो इसलिए वो सिर्फ वर्क एरिया प्ले करेगा। ये मेरा एक bouncing ball बना, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इन सबको कॉपी करता हूँ। देखिए या तो आप ऐसे कॉपी करो सब की फ्रेम को, या फिर आप जिस भी पैरामीटर के, के की फ्रेम को सेलेक्ट करना चाहते हो तो उस पर सिर्फ क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए सारे कॉपी सब सेलेक्ट हो गए। मैंने किया कंट्रोल सी से कॉपी किया। एक शॉर्टकट होता है के, के होता है नेक्स्ट की फ्रेम का, के दबाऊंगा नेक्स्ट की फ्रेम, फिर के दबाया नेक्स्ट की फ्रेम, ये आ गया। और मैंने यहाँ पे किया कंट्रोल वी, तो सारे ये वाला पॉइंट तो कॉमन नहीं है ना, इसलिए पेस्ट हो गया। फिर मैं के दबाया कंट्रोल वी, फिर के दबाया दो बार कंट्रोल वी, फिर के दबाया दो बार कंट्रोल वी, फिर के दबाया दो बार कंट्रोल वी। पता नहीं जंप कितने हो गए हैं, देखते हैं एक बार। यहाँ से, यहाँ से काउंट करता हूँ मैं, ठीक है। एक जंप, दो जंप, तीन जंप, चार जंप, पाँच जंप, एक और ले लेते हैं, कंट्रोल वी, छः जंप। ये यहाँ पर आके मैं इसको जो लास्ट वाला की फ्रेम है उसको डिलीट करता हूँ, क्योंकि मुझे एट लास्ट बॉल ग्राउंड पे ही चाहिए। मैंने इसको कर दिया डिलीट, ठीक है। अभी हम जाते हैं फिर ग्राफ एडिटर के अंदर और मैंने इसको सेलेक्ट किया। ये देखिए कुछ चेंज आ गया है, कोई बात नहीं। हम सारे की फ्रेम को सेलेक्ट करते हैं और इसका हैंडल को थोड़ा सा ऐसे करते हैं जिससे थोड़ी सिमेट्री बनी रहे। ओके, ठीक है। अभी हम लोग करते हैं इसको प्ले। ओके, ये इसके टोटल छः जंप लग रहे हैं। ओके, थोड़ा सा वर्क एरिया और आगे ले लेता हूँ। अब एक काम करते हैं, इसके एंड में आकर यहाँ पर मैंने लगाया एक एक्स पे की फ्रेम और एक लगाया मैंने इधर स्टार्टिंग में की फ्रेम। प्ले हेड को यहाँ रखकर मैंने इस बॉल को सेलेक्ट किया और शिफ्ट दबा के मैं इसको मूव करूँगा इधर। तो देखिए शिफ्ट दबा रखा है इसलिए वो अपनी सिर्फ हॉरिजॉन्टल पोजीशन में मूव कर रहा है। एक्स की वैल्यू मैं चाहता हूँ पहले यहाँ पर हो इस की फ्रेम पे और इसके लास्ट की फ्रेम पे, एक्स के लास्ट की फ्रेम पे मेरी जो एक्स की इसकी पोजीशन की वैल्यू हो वो कुछ इधर, ठीक है। और एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा आगे ले लेते हैं, बस कुछ चेंज हो गया है, एक मिनट, नहीं ठीक है, ठीक है। और मैंने यहाँ से इसको पकड़ के कर दिया इधर। ये लास्ट वाला जो जंप है ना, ये गलत लगा हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको हम लोग ठीक कर लेंगे। इसको मैं ऐसे कर देता हूँ तो वो सीधा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अभी मैं हूँ, अभी मैं इसको प्ले करके देखता हूँ तो ये मेरे को कुछ ऐसा दिखेगा। पर हमको इस बॉल की एनर्जी को, ये बॉल की एनर्जी समय के साथ कम, इसके bouncing भी कम हो जाने चाहिए, बाउंस कम हो जाने चाहिए, और इसकी जो ये जो एनर्जी है वाई की तरफ जो एनर्जी वो किसी ने फेंका होगा तो वो भी स्लो हो जानी चाहिए। तो मैं एक काम करता हूँ, स्टार्टिंग में ही पहले इस वाले की फ्रेम को मैं कर देता हूँ ईजी is in, ठीक है। मैंने इसको ईजी is in कर दिया, जिससे कि अब जब बॉल यहाँ से जब जाए ना तो इस तरफ स्लोली स्लोली जाए। तो मेरा ये कुछ एनिमेशन ऐसा बना। ओके, ठीक है। अब एक काम करते हैं, हम लोग गए वाई पे। तो देखिए जितने भी ये नीचे वाले की फ्रेम है ना, ये नीचे वाले की फ्रेम, ये सारे इसके ये देखिए ये वाले की फ्रेम, जितने भी नीचे वाले की फ्रेम, ये सारे इसके हाइट वाले की फ्रेम है। तो मैं इन सबको सेलेक्ट करता हूँ अगर, ठीक है, तो देखिए मेरे सारे ऊपर वाले की फ्रेम सेलेक्ट हो गए। अब मैं इसके इधर भी जाऊँगा तो देखिए वही की फ्रेम सेलेक्टेड है। क्यों? क्योंकि वो मैंने ग्राफ एडिटर में यहाँ सेलेक्ट कर लिए थे। अब एक काम करते हैं, देखिए ग्राफ एडिटर में हर बाउंस के बाद इसकी हाइट कम हो जानी चाहिए, और ऑब्वियसली जब हाइट कम हो गई तो वो समय भी कम लेगा, मतलब इसके बीच का जो डिस्टेंस है वो भी कम हो जाना चाहिए दोनों की फ्रेम के बीच में। स्टार्टिंग में ये 12-12 की फ्रेम थे, क्योंकि मैंने 12 की फ्रेम का गैप लिया था एक बाउंस में। देखिए ये 12 का, ये 12 सेकेंड, 12 फ्रेम, ये फिर 12 फ्रेम। इसका मतलब इसके हर बाउंस के में इसका जो टाइम पीरियड है वो भी कम हो जाना चाहिए। हाँ देखिए इसको आप कैसे कर सकते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक का एक बाउंस है। ओके, तो हम क्या करते हैं, मैं पहले इस वाले को सेलेक्ट करता हूँ, इन तीन की फ्रेम को, इन तीन के, इन की फ्रेम के बीच में एक बाउंस है, और ये जो बॉक्स है ना, ये वाला बॉक्स वाला जो था, show transform box when multiple key key frames keys are selected, इसको ऑन करता हूँ। तो देखिए मुझे एक बॉक्स मिल जाता है, एक बॉक्स मिल गया। अब इस बॉक्स का फ़ायदा क्या है, ये बॉक्स इन तीनों की फ्रेम को प्रोपोर्शनली मूव करेगा। कैसे? देखिए पहले हाइट यहाँ पे थी, सेकंड हाइट मेरी कम हो जानी चाहिए, तो मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से ऐसे आ, कुछ यहाँ पर लेकर आता हूँ, और यहाँ से थोड़ा सा इसके की फ्रेम को, समय को मैंने कम कर दिया। ठीक है, सेम चीज़ यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको मैनिपुलेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये वाला की फ्रेम इससे डिपेंडेंट होता है, तो इसको मैं पहले सेंटर में लेकर आऊँ। ये, ये थोड़ा सा इधर चला गया था सिमेट्री बनाने के लिए, थोड़ा सा मैं इसको इधर लेके आया। फिर मैंने इन तीन की फ्रेम को सेलेक्ट किया और इस वाले बाउंस को इस बार मैंने कर दिया यहाँ, और इस बाउंडिंग बॉक्स से मैंने इसका सम टाइम कर दिया थोड़ा सा और कम। इस पर आप ध्यान मत दीजिए, ये थोड़ा बहुत चेंज होगा ही होगा आप, क्योंकि ये डिपेंडेंट होते हैं एक दूसरे के ऊपर। ठीक है, आ, इनको ठीक करने के लिए आप इसको सेलेक्ट करो, थोड़ा सा ऐसे लेकर आओ, इसको सिमेट्रिक सा बनाओ। ठीक है, फिर मैंने इन तीन के फ्रेम को सेलेक्ट किया और इस बाउंडिंग बॉक्स को मैं लेके गया इधर, और यहाँ से इधर देखिए वाइट कलर के जो रेक्टेंगल स्क्वायर से दिए हुए, यहाँ से मैंने इसको किया इधर। फिर इसके इन्फ्लुएंस हैंडल को थोड़ा सा कम, सॉरी ये सिलेक्टेड ही है अभी, इसको सेलेक्ट किया, इसके इन्फ्लुएंस हैंडल को थोड़ा सा इधर किया, इस की फ्रेम को मैं यहाँ लेकर आया, कुछ सिमेट्रिक सा लग रहा है अभी। ठीक है, आ, इसको थोड़ा सा ऊपर कर दो बस। इनको सेलेक्ट किया और इससे बाउंडिंग बॉक्स से मैं इसको इधर लेकर आया और इस वाले से मैंने समय थोड़ा सा इसका और और कम कर दिया। ये वाले का टाइम थोड़ा और कम करना पड़ेगा, इतना, और इस वाले को यहाँ लाकर इतना। ये वाला बिगड़ गया, देखिए वो एक दूसरे से डिपेंडेंट है ना वो, इसलिए ऐसे, ठीक है। और इन तीनों को पकड़ा और इसको किया इधर, थोड़ा जूम कर लेते हैं जिससे ये थोड़ा सा, इसको पहले ऐसे लाकर इसको किया मैंने इधर, और इसका हैंडल को लेके गया ऊपर। अभी कुछ ठीक सा है, इसको पकड़ा और इसको लाया मैं हाफ। देखिए हर बार मैं इसकी जब ये जो हाफ वैल्यू कर रहा हूँ ना इसकी ये वाली, तो मैं उसकी हाइट कम कर रहा हूँ एक्चुअली। इसको लाया इधर, ठीक है। थोड़ा बहुत जो ग्राफ में चेंजेस हैं वो हम लोग बाद में ठीक कर लेंगे। इसको लाया इधर, इसको लाया इधर, इसको इन्फ्लुएंस हैंडल ले गया इधर, और इसको पकड़ के मैंने किया और कम, ठीक है। इसकी हाइट मुझे और कम करनी पड़ेगी इधर, इसका ये हैंडल ज़्यादा हो रहा है इधर, ठीक है। और इसको मैंने किया सेंटर, ओके। ये थोड़ा बिगड़ा हुआ है देखिए, ओके। और बाप रे इसकी तो हालत ही ख़राब हो गई है, ठीक है। इसका हैंडल किया क्योंकि ये तो स्ट्रेट लाइन ही रखनी है हमको, क्योंकि वो लास्ट में वो स्ट्रेट ही जाने वाला है। तो ये कुछ ऐसा बना। मोशन ब्लर ऑन किया हुआ है, ये यहाँ से मोशन ब्लर ऑन किया मैंने और यहाँ से इस लेयर का भी ऑन कर लिया। अभी एक बार इसको देखते हैं ये कैसी लग रही है, ठीक है। एक काम करते हैं, ये जो एक्स वाला जो है इसको थोड़ा सा इधर लेकर आते हैं, थोड़ा सा ये और मूव होगा, ठीक है। अभी देखते हैं कुछ कैसा बना है ये। हाइट में कुछ चेंजेस लग रहे हैं मुझे जो करने चाहिए। हाइट यहाँ पर ये वाली जो हाइट है इसको थोड़ा सा कम करना चाहिए। और इसको इस बाउंडिंग बॉक्स को पकड़ूंगा, इधर लेके आऊँगा और इसको इधर, इसका हाइट और कम करना पड़ेगा। इसको सेलेक्ट किया, थोड़ा सा इधर, ठीक है, और इसको मिलाया इधर। इसको आप ट्राई ज़रूर करना क्योंकि ये एनिमेशन बहुत बहुत, मुझे पता है आप फर्स्ट ट्राई में आप कर ही नहीं पाएंगे इसको, मैं भी नहीं कर पाया था। <laughs> ठीक है, और इसको इधर लेकर आया, इसको इधर लेके आया और इसका जो हैंडल है इसको थोड़ा सा ऐसे कर दिया। आ, अभी कुछ ठीक ठाक सा लग रहा है मुझे। आ, ये हाइट थोड़ी सी कम करनी चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं। स्टार्टिंग में इसको थोड़ा सा और बाहर लेकर जाते हैं जिससे बॉल दिखे ना। अब देखिएगा ये, ठीक है, ट्राई ज़रूर करना है इसको, प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना, बहुत कुछ जानने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए, ये था bouncing ball animation, बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं पता नहीं क्या करवाने वाला हूँ। चलिए, ओके, बाय बाय।